और इस वक्त हमारे साथ USA से पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी के senior professor doctor Brahmanand Sharma ji जुड़ चुके हैं। डॉक्टर ब्रह्मानंद, बहुत स्वागत है आपका First India News पर। सर, पूरी दुनिया इस महामारी से जूझ रही है और हर कंट्री, हर देश अपने हिसाब से तैयारियां कर रहा है, इंतजाम कर रहा है, ट्रीटमेंट करने की कोशिश यहां पर कर रहा है। आपसे समझना ये चाहेंगे कि वो रेड बटन कब होता है जिसे प्रेस कर देना है, यानी वो कब वक्त आता है जब हमें सीधे हॉस्पिटल रश करना है, या फिर कब टेस्ट के लिए जाना है, कब मेडिसिन पर रहना है और कब हमें हॉस्पिटल की जरूरत पड़ती है।
देखो, आ, कई तरह के गाइडलाइंस हैं बाहर और बहुत कंफ्यूजन भी है, लेकिन भारत में जो हालत इस समय ख़राब है, बेड्स नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, इसलिए एक बहुत ही सिंप्लीफाइड वर्जन है और इस कोविड डिजीज़ को बहुत ही सिंपल वे में डिस्क्राइब किया जाता है, माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर। अगर आप बिल्कुल जुकाम, खांसी, बुखार है लेकिन अगर आपकी ऑक्सीजन ठीक है तो आप घर पे रहिए, होम आइसोलेशन, होम केयर। और अगर आपके खांसी, बुखार, जुकाम के साथ सांस लेने में तकलीफ़ है तो आप एक ऑक्सीमीटर खरीद के उसमें देखो आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन कितना है। अगर 95 से ठीक नीचे है तो भी आप घर पे रहिए और एक सिंपल डेकाड्रोन की टैबलेट चालू कर दीजिए। और अगर आप बहुत सीवियर हैं तो फिर आपको हॉस्पिटल की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन बहुत ही स्मॉल परसेंटेज है जिनको कि हॉस्पिटल में वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है और इस समय वैसे भी बहुत ज़्यादा वहाँ पे मारा मारी हो रही है। इसलिए हमारी राय तो यही है कि ट्राई ऐसा ही करें कि आप घर पे रहें, home isolation, home care, home oxygen और एक सिंपल बहुत ही सस्ती दवाई है डेकाड्रोन। और जो बड़ी दवाइयाँ हैं रेमडेसिविर, टोसिलिजुमैब, प्लाज्मा, इनके बारे में ज़्यादा डेटा नहीं है, ना ही ये काम करती है, इसलिए उनको पीछे भागने की ज़रूरत नहीं है, ना ही पैसे ख़राब करने की ज़रूरत है।
सर, अभी आपने जिक्र किया कि महंगे दवाइयों के पीछे भागने की जरूरत नहीं है, रेमडेसिविर या दूसरे जो इंजेक्शन, लेकिन इंडिया में अभी जो सबसे ज्यादा क्राइसिस हो रही है, जो लोग परेशान हो रहे हैं, ब्लैक में इन्हें बेचा जा रहा है, वो रेमडेसिविर ही है और ऑक्सीजन सिलेंडर की नीड है। क्या सर इनका कोई सब्स्टिट्यूट भी है जो लोगों को पता नहीं हो, या इनका कोई सब्स्टिट्यूट ही नहीं है, या फिर डॉक्टर्स कुछ और भी रिकमेंड कर रहे हैं?
देखिए, जब से ये बहुत बड़ा स्कैंडल है मेरे हिसाब से, और हम, हम आए दिन कॉन्फ्रेंस में रहते हैं इंडिया के डॉक्टर्स के साथ। इंडिया के डॉक्टर्स को मालूम है, सारे साइंटिस्ट थ्रू आउट द वर्ल्ड उसी डेटा को पढ़ते हैं, उन्हीं गाइडलाइंस को पढ़ते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा ह्यू एंड क्राई, इतनी ज़्यादा भागा दौड़ मच रही रेमडेसिविर, वो जस्टिफाइड नहीं है। रेमडेसिविर इसके गेम चेंजर नहीं है। रेमडेसिविर से केवल ये हो सकता है कि आपके थोड़े दिन कम होंगे अस्पताल में, लेकिन इस समय रेमडेसिविर, टोसिलिजुमैब और प्लाज्मा और कई दवाइयाँ हैं, उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। वो जो भी जो सिंपल दवाई है वो डेकाड्रोन है, और वो दवाई ऐसी है जिससे आपकी वास्तव में आउटकम में चेंज आएगा, वो गेम चेंजर है, लाइफ सेविंग है। इसलिए उन दवाइयों के बारे में बिल्कुल ना तो भागने के पीछे की ज़रूरत है और ना ही उनकी, उनको खरीदने की ज़रूरत है। लेकिन ये स्कैंडल चल रहा है, ब्लैक मार्केटिंग चल रही है, हम रोज़ पढ़ते हैं यहाँ पे, हमको बहुत दुख होता है। और हम भी हम यहाँ से कैंपेन कर रहे हैं, ऑनलाइन कर रहे हैं, जूम कॉन्फ्रेंसेस एजुकेट करने के लिए कि रेमडेसिविर, टोसिलिज़ुमैब जो बहुत दवाइयाँ हैं उनकी कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही वो इतनी गेम चेंजर, ना नॉट वर्थ द कॉस्ट.
बिल्कुल सर। डॉक्टर ब्रह्मानंद, एक और अहम सवाल, देखिए पहले था कि एक कहते थे कि एक जो एज फैक्टर है वो मैटर करता है, जो बहुत वृद्ध हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनका खास ख्याल रखना है ताकि वो इन्फेक्टेड क्योंकि ज़्यादा हो रहे हैं। लेकिन अभी ये जो सेकेंड वेव है इसमें बच्चे भी इन्फेक्टेड हो रहे हैं, युवा इन्फेक्टेड हो रहे हैं, इन्हें कैसे सुरक्षित रखा जाए, क्योंकि अभी तो इनके लिए वैक्सीन भी नहीं है।
हाँ, तो इनके लिए ये अनफॉर्चुनेट है क्योंकि जब भी वैक्सीन डेवलप होता है तो पहले बच्चों को और प्रेग्नेंट जो होते हैं उनको दूर रखते हैं, क्योंकि पहले जो एडल्ट्स हैं उनको एक्सपोज करते हैं ताकि इन केस कोई साइड इफ़ेक्ट्स हो, कोई रिएक्शंस हो। लेकिन ये मैं पढ़ रहा हूँ कि आ, अभी इंडिया में बच्चे लोगों में फैल रहा है। अब ये पता नहीं है कि ये इसलिए फैल रहा है कि हम टेस्ट ज़्यादा कर रहे हैं या वास्तव में ज़्यादा बढ़ रहे हैं। लेकिन बच्चों को यही है कि वो अधिकतर बच्चे जो भी फैले जा रहे हैं उनमें अधिकतर बीमारियाँ इतनी गंभीर नहीं होगी और हॉस्पिटलाइजेशन ऑफ डेथ भी बहुत कम है क्योंकि उनकी इम्यूनिटी अच्छी है। और अभी ट्रायल्स चालू कर दिए हैं मॉडर्ना ने, फाइजर ने, बच्चों के लिए अभी डेटास बाकी हैं। लेकिन बच्चों में एक बहुत भयंकर बीमारी की होती है वो जो कि बहुत रेयर है, उसका ध्यान रखना है, उसका नाम है एम आई एस सी। ये मल्टीपल इन्फ्लेमेटरी सिंड्रोम होता है, बहुत रेयर डिजीज़ है, लेकिन पीडियाट्रिक पॉपुलेशन में एक बहुत भयंकर बीमारी है, बहुत रेयर है फॉर्चुनेटली, लेकिन उसके बारे में बहुत जानना ज़रूरी है और उसके लिए हॉस्पिटलाइजेशन जरूरी है क्योंकि वो फेटल हो सकती है। उसको पुराने ज़माने में हम कावासाकी डिजीज़ बोलते थे, अब ये इसका नाम है एम आई एस सी।
बिल्कुल सर, देखिए जब लक्षण हो, बार बार ये कहा जाता है कि अगर आपको सिम्टम्स आ रहे हैं तो उस पर ध्यान दीजिए और सिम्टम्स को नज़रअंदाज नहीं करना है और तुरंत टेस्ट कराना है। लेकिन देखने को ये भी मिलता है कि आरटीसीपीआर टेस्ट होता है और इस टेस्ट के बाद आपकी रिपोर्ट नेगेटिव आती है, लेकिन आपको लक्षण फिर भी हैं, सिम्टम्स हैं। ऐसे में क्या करना चाहिए? क्या हॉस्पिटल रश करना चाहिए या इसके लिए भी कुछ और ध्यान देने की जरूरत है?
ना, आपको सबसे पहले तो आपके सिम्टम्स अगर माइल्ड हैं और आपके ऑक्सीजन सैचुरेशन ठीक है तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वैसे भी वहाँ पे बेड्स नहीं मिलेंगे, घर पे रहिए। और ये भी नोटिस पे आया है कि इसके कारण जो नया वायरस है, म्यूटेंट्स हैं, और हो सकता है कि ये इम्यूनिटी कम हो रही हो और आप किस समय टेस्ट करवा रहे हो। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स ऐसी आ रही हैं कि R T P C R negative हो सकता है, लेकिन आगे अगर आपके सिम्टम्स हैं और सीटी स्कैन में फाइंडिंग्स हैं तो आपको उसी तरह ट्रीट करना चाहिए कोविड को जैसे कि आप पॉजिटिव सी टी आर एस को करें।
सर, ऑक्सीजन का सही लेवल क्या है और क्या ऑक्सीजन का लेवल ऊपर नीचे जो होता है वो क्या एज से भी रिलेटेड है?
ऑक्सीजन का 95% से ऊपर होना चाहिए और एज से थोड़ा कनेक्शन है, लेकिन बेसिकली अंडरलाइंग प्रॉब्लम क्या है, जैसे आप अगर थोड़ा उम्र बढ़ी हुई हो, उनके कोई एस्थमा की या कोई सी ओ पी डी की कोई लंग की बीमारी हो, तो उस हिसाब से थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन ऑक्सीजन बहुत सिंपल और बहुत यूनिवर्सल अवेलेबल ट्रीटमेंट अवेलेबल होना चाहिए, क्योंकि ये फेटल हो सकती है। और सबसे नंबर वन जो ट्रीटमेंट है वो ऑक्सीजन है, उसके बाद में फिर डेकाड्रोन चालू कीजिए। इसलिए ये मॉनिटरिंग घर पे हो सकती है, बहुत सिंपल डिवाइस आता है, आपके फिंगर के अटैच कर दो और उस हिसाब से अपना आप मॉनिटर कर सकते हो कि आपको एडवांस थेरेपी लेनी है या नहीं लेनी है।
बिल्कुल सर, आपने कहा कि 95 से ऊपर होना चाहिए ऑक्सीजन लेवल, लेकिन सपोज, अ, 95 से कम है, बहुत कम नहीं है, लेकिन 95 से 92, 93 या 90 भी पहुंचता है, वो कौन सी स्टेज है जिसमें हमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, ऑक्सीजन सिलेंडर का इस्तेमाल करना पड़ेगा या हॉस्पिटल जाना पड़ेगा?
ऑक्सीजन अगर 95 से कम है तो थोड़ी देर के लिए तो आप उसको बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन आपकी बहुत देर तक बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। अगर 90 से बिलो ड्रॉप हो गई तो आपको फिर धीरे धीरे चक्कर, सांस फूलना और आपके ब्रेन कंफ्यूजन, तो आपके सिम्टम्स चालू हो जाएंगे। तो थोड़ी देर तक बिलो 90 आप टॉलरेट कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा देर तक टॉलरेट नहीं कर पाएंगे, चक्कर आके आप बेहोश हो सकते हैं।
बिल्कुल। और सर, ऐसे में वैक्सीनेशन कितना इंपॉर्टेंट है अभी, जिस तरह से सेकेंड वेव है, लगातार ये नंबर्स बढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ वैक्सीनेशन भी हो रहा है, वैक्सीनेशन के बाद भी परसेंट कम है लेकिन कई लोग पॉजिटिव भी हुए हैं।
तो वैक्सीनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है इस समय। अगर मैं आपको राय दूंगा, मैंने Rajasthan पत्रिका में एक ओपिनियन पीस लिखा था, लेकिन वैक्सीनेशन ही है जिससे कि ही इस महामारी को हम जीत सकते हैं। और मैंने लिखा था कि वॉर फुटिंग पे कोई एज लिमिट्स नहीं, जहां भी मिले, जैसा भी वैक्सीन मिले, जितना से जल्द अज जल्दी लो। अब मुझे मालूम है भारत में केवल दो वैक्सीन है इस समय, एक स्पुतनिक अभी आया है रशियन, लेकिन कोविशील्ड हो या कोवैक्सीन हो, दोनों के डेटास बहुत अच्छे हैं। कोविशील्ड की जो रिएक्शन जो ब्लड क्लॉट की थी वो बहुत ही बहुत ही रेयर होती है, इसलिए उसको लेके हमको थोड़ा सा हिचक नहीं होनी चाहिए। लेकिन वैक्सीनेशन से कई फायदे हैं, एक तो आप खुद को प्रोटेक्ट करोगे और फिर जो चेन ऑफ ट्रांसमिशन उसको ब्रेक करोगे, और उसके बाद में अगर वैक्सीनेशन एक सर्टन लेवल पहुंच जाएंगे तो म्यूटेंट्स भी नहीं निकलेंगे। तो इसलिए वैक्सीनेशन एक तरह से वार फुटिंग पे हर स्टेट में हर जगह इंपोर्ट करो, कुछ भी करना पड़े, लेकिन वैक्सीन एक मैसिव लेवल पे चालू होना चाहिए। पब्लिक प्लेसेस में हर एक आदमी को, पब-, सरकार को, जनता को, जहाँ जहाँ भी हो, एक तरह की एक इमरजेंसी सिचुएशन में जितना जल्दी पब्लिक को वैक्सीनेट कर सकें उतना ही अच्छा है इस महामारी को कंट्रोल करने के लिए।
डॉक्टर ब्रह्मानंद, एक और अहम सवाल है जो कई लोग जानना भी चाहते हैं, कई लोगों में इसे लेकर भ्रांतियां भी हैं, जो अल्कोहलिक है या जो स्मोकर्स हैं, उनका कह, उन्होंने ये कहा कि अगर हम वैक्सीन लेंगे तो 45 डेज तक हम, अ, अल्कोहल नहीं ले सकेंगे, और इस वजह से भी कई लोग अवॉइड कर रहे हैं अभी। क्या सच्चाई है इसे लेकर?
नो, नो दैट वो बहुत बहुत फेटल मिस्टेक है। ये कोई रीज़न नहीं है वैक्सीन लेने का, बल्कि ये वो, ये वैक्सीन लेने का वन मोर रीज़न है, क्योंकि जो अल्कोहलिक्स होते हैं और जिनके डायबिटीज़ है, जो ओल्ड हैं, वो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं, इसलिए उनका प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। अगर कोविड उनके हो गया, उनके चांसेस ज़्यादा हैं कॉम्प्लिकेशंस के और डेथ के, तो ये कोई रीज़न नहीं है। और अगर एक भी शॉट ले लें वो भी बहुत प्रोटेक्टिव है।
दो शॉट के बजाय, दो जैब्स के बजाय अगर एक भी जैब मिल जाए उससे भी काफ़ी हाई लेवल का प्रोटेक्शन मिल सकता है। इसलिए जहाँ भी जिसको जहाँ भी वैक्सीन मिल रहा है, जैसा भी मिल रहा है, मेरी यही विनती है वैक्सीन ले लो, कोई रीज़न नहीं है नहीं लेने का।
बिल्कुल, यानी कि ये जो अवॉइड करने की वजह बताए जा रहे हैं इसे हटाना जरूरी है और जरूर उस वक्त तक इनसे दूरी भी बना के रखना बेहद जरूरी रहेगा।
वैक्सीन हेजिटेंसी बहुत शुरू से ही चल रही थी, बहुत बड़ा रीज़न है। यहाँ अमेरिका में भी बहुत लोग हेजिटेंट हैं, लेकिन ये एक बहुत गल, बहुत बड़ी गलती है। और जिस ढंग से वैक्सीन बन रहे थे, इस you know लोगों को वैक्सीन बनने में कई बार दस साल लगते हैं, लेकिन ये वैक्सीन बहुत एक साल के अंदर आ गया, इसलिए लोगों को बहुत लग रहा है कि पता नहीं सेफ है या पता नहीं सही है, लेकिन आ, इस समय अपने पास कोई चारा नहीं है। वैक्सीन के अलावा there is no other alternative. It's a do or die moment है इंडिया के लिए, या तो वैक्सीन लगाओ and then otherwise take your risk and and it might be fatal. हाँ।
बिल्कुल, डॉक्टर ब्रह्मानंद शर्मा, बहुत शुक्रिया आपका फर्स्ट इंडिया से बातचीत के लिए। आपने जो एडवाइस दी, जो बातें कही, हमारे दर्शकों को भी वो फायदेमंद फायदा पहुंचाएगी। और सबसे अहम है देखिए, जो अभी डॉक्टर ब्रह्मानंद ने भी कहा कि वैक्सीन बहुत जरूरी है और अभी जीवन रक्षक अगर कुछ है तो वैक्सीन ही है, इसलिए दूसरी सभी अफवाहों को दरकिनार कर वैक्सीन टाइम पर जरूर लगवाएं, क्योंकि अब एक तारीख से 18 प्लस को भी वैक्सीन अवेलेबल होगी भारत में।